Hello everyone, my name is Meet. आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज का जो लेटेस्ट अपडेट आए हैं बहुत ही बढ़िया अपडेट आए हैं, जिसमें आप इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है कंप्यूटर स्क्रीन पर चल के मैं आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो ये जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है NCS means national career services की तरफ से किया गया है, जो कि ministry of labour and employment की तरफ से किया गया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। सो क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, किस तरीके से अप्लाई करना है, सिलेक्शन किस बेसिस पे होने वाली है, सारा ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। वीडियो को कंप्लीट ज़रूर से देखना। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुँच जाए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा काफ़ी सारे नए डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आ चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.glory.com पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और आप देख भी पा रहे हैं। आप इसको डायरेक्टली गूगल पे भी टाइप कर सकते हैं, फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए डायरेक्टली बात करेंगे NCS की आई हुई लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में। सबसे पहले बात आती है कौन कौन एलिजिबल है। सो आप इंडिया में किसी भी सिटी, डिस्ट्रिक्ट या टाउन से बिलोंग करते हैं, आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं, चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है। इसके लिए स्टार्टिंग सैलरी भी बहुत बढ़िया आपको दी जा रही है। इन हैंड आपकी 20,000 सैलरी रहेगी, plus other allowance as per norms इसमें आपको पे किया जाएगा और ये आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। सो ये आपके लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, अप्लाई करना आज से स्टार्ट हो चुका है। आगे मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर चलकर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी किस तरीके से आपको इसके लिए रजिस्टर करना है, किस तरीके से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। आपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको पता चले किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। अगर आपने ये वीडियो एंड तक देख लिया, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है एप्लीकेशन सबमिशन को लेकर। अब बात करें लास्ट डेट की, तो इसके लिए जो लास्ट डेट अप्लाई करने की है 24 दिसंबर 2021 तक आपको अप्लाई कर लेना है। काफ़ी टाइम है आपके पास और काफ़ी सारे कैंडिडेट इसमें आप में से एलिजिबल होने वाले हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताई आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। नेक्स्ट अगर बात करें इसमें कौन सी वैकेंसीज आउट की गई हैं, तो ये जो वैकेंसीज है ऑफिस असिस्टेंट की पोजीशन के लिए आउट की गई है। आपने देखा होगा ऑफिस असिस्टेंट की नॉर्मली जब भी वैकेंसीज आती हैं तो उसमें मोस्टली क्वालिफिकेशन रहती है ग्रेजुएट। तो यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है इसमें 12th पास भी एलिजिबल है। ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट अगर अप्लाई करना चाहते हैं वो तो एलिजिबल है ही, इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें इसमें एज लिमिट की, इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। OBC को 3 साल का, SST को 5 साल का एंड अदर्स को एज पर नॉर्म्स इसमें रिलैक्सेशन भी दिया जा रहा है। मिनिमम एज आपकी 18 आप अप्लाई कीजिए, मैक्सिमम 32 तक है तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट अगर बात करें सैलरी की, मैंने आपको स्टार्टिंग बताया 20,000 तक है। स्टार्टिंग की अगर बात करें 13,700 से 20,100 आपकी पर मंथ सैलरी रहने वाली है। और जॉब टाइप की बात करें, आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। अब नेक्स्ट इसके लिए बात आती है सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन प्रोसीजर इन्होंने वैसे डिस्क्राइब नहीं किया है, बट इन वैकेंसीज के लिए आपकी जो 99% चांसेस है आपकी इसमें पर्सनल इंटरव्यू हो सकती है, उसी के बेसिस पे आपकी इसमें सिलेक्शन हो सकती है। तो रिटन एग्जाम के चांसेस इसमें नहीं है जिस तरीके से नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है। सो अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया है। सो अब बात आती है इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, तो मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर चल के बताती हूँ अप्लाई कैसे करना है। लिंक आपको कैसे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे, वहाँ पर पहला लिंक आपको इसी रिक्रूटमेंट का मिलने वाला है, उस पर आप करेंगे क्लिक, लास्ट में मिलेंगे आपको रिक्वायर्ड लिंक। पहला लिंक डाउनलोड नोटिफिकेशन PDF का, क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे, अब चलते हैं हमारी ऑफिशियल साइट के ऊपर, वहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको बताती हूँ कैसे अप्लाई करना है।
सो आप देख पा रहे हैं जैसे आपने अप्लाई वाले लिंक पर क्लिक किया, ये इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। जॉब टाइटल में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जॉब प्रोफाइल की अगर बात करें ऑफिस असिस्टेंट की है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। और मैंने आपको ये भी बताया था ऑफिस असिस्टेंट की नॉर्मली जो क्वालिफिकेशन होती है वो ग्रेजुएट होती है, बट यहाँ पर आप 12th पास है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, हर कोई आप में से इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। फुल टाइम ये आपकी जॉब रहने वाली है। उसके बाद यहाँ पे कंपनी का नेम भी इन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ, फंक्शनल एरिया आप यहाँ से रीड कर सकते हैं, मार्केटिंग एंड सेल्स है, सेक्टर यहाँ पे होलसेल एंड रिटेल इन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ है। सारी चीज़ें आप यहाँ से रीड भी कर सकते हैं। इसके अलावा बात आती है इसके लिए अप्लाई कैसे करना, तो आपको यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, अप्लाई वाले ऑप्शन पे। जैसे आप क्लिक करेंगे ये वाला इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड मेंशन करके सबसे पहले साइन इन करना होगा, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन आप साइन इन कैसे कर पाएंगे अगर आपने पहले इस पोर्टल पे रजिस्टर किया हुआ है। आप ध्यान से समझना रजिस्टर कैसे करना है, क्योंकि बहुत ही बढ़िया जॉब प्रोफाइल है और गवर्नमेंट का ही ये पोर्टल है, आप यहाँ से अप्लाई जरूर से करना। अब यहाँ पे आपने सबसे पहले न्यू यूजर या साइन अप पर क्लिक करना होगा। जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया, थोड़ा सा ये प्रोसेसिंग में टाइम लेता है। यहाँ पे देखिए पेज आपके सामने ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे रजिस्टर कैसे करना है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रजिस्टर एज, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो ऑप्शन सेलेक्ट है वो है जॉब सीकर, और आप भी जॉब सीकर ही हो, मतलब आपको जॉब चाहिए तो यही ऑप्शन आपने सिलेक्ट रहने देनी है। फिर भी आपको दिखा देती हूँ इसके अलावा कौन कौन से ऑप्शन है। आप देख पा रहे हैं एम्प्लॉयर है, लोकल सर्विसेज है, हाउस होल्ड यूजर है, skill provider, counsellor, placement organisation, इसके अलावा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, तो मैंने आपको बताया आपको यही ऑप्शन को सिलेक्ट रखना होगा। उसके बाद आपको यूनिक आइडेंटिफिकेशन मतलब UID type आपको यहाँ मेंशन करना होगा, कौन सी आईडी आपके पास है, पैन कार्ड है या फिर अदर है। कई कैंडिडेट होते हैं जिनके पास पैन कार्ड नहीं होता, तो यहाँ पे आप अदर पे सिलेक्ट कर सकते हैं। अदर्स पे आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगी, आपके पास क्या है, वोटर कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, आधार कार्ड है, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आईडी है। तो जैसे ही आप ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको UID number यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आपको चेक पे क्लिक कर देना होगा। इससे क्या होगा, चेक पे क्लिक करने से आपकी डिटेल्स यहाँ पे चेक कर ली जाएगी, सब कुछ ओके रहता है। तो नेक्स्ट आपका जो प्रोसीजर रहता है, आपको अपना यूज़र नेम रखना है वहाँ पर, मतलब अपनी ईमेल आईडी आपको मेंशन करनी होगी।
सो उसके बाद जैसे ही चेक वाली ऑप्शन आपके सामने हाईलाइट हो जाएगी, आपकी सारी चीज़ें चेक हो जाएंगी यहाँ पे। उसके बाद आपको अपने ईमेल आईडी मेंशन करनी है। उसके बाद क्रिएट पासवर्ड पर क्लिक करना होगा। उसी पासवर्ड को आपको कंफर्म करके आगे बढ़ जाना है। जो जो डिटेल्स आपसे रिक्वायर्ड होंगी वो सारी की सारी एज it is आपको फिल करके आगे बढ़ जाना है। उसके बाद आपका सक्सेसफुली ये रजिस्टर हो जाएगा। लेकिन अब रजिस्टर तो हो गया, अब अप्लाई कैसे करना है इस जॉब के लिए वो भी इम्पॉर्टेंट है। तो उसके लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखाया था, ये वाला इंटरफेस आपके सामने ओपन हुआ था, जहाँ पे देखिए उन्होंने मेंशन किया फुल टाइम आपकी जॉब रहने वाली है, 12th पास यहाँ पे एलिजिबल है, सारी चीज़ें डिटेल में डिस्क्राइब की हुई है। तो आपने यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक किया, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे अब आपसे यूज़र नेम पासवर्ड मेंशन जो आपको करना होगा, आपसे मांगा जा रहा है। अब यहाँ पे जो आपने न्यू यूज़र और साइन अप पे रजिस्टर करके किया है वो अपनी ईमेल आईडी, जो आपका यूज़र नेम आपने वहाँ पे रखा है, चाहे वो UID number है चाहे ईमेल आईडी है, तो पासवर्ड आपको मेंशन करके यहाँ पे साइन इन हो जाना है। उसके बाद आप साइन इन करके जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे, जहाँ पे आपको अपना नेम मेंशन करना है, contact number, alternate contact number, qualification क्या है, कब आपने पास आउट की है, कहाँ से पास आउट किया, एंड अदर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन आपको फिल करके सिंपली सबमिट कर देना होगा। इसी तरीके से अप्लाई करेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है। और इसी के साथ यहाँ पे जॉब सीकर पे जब आप क्लिक करेंगे, इसके अलावा जो भी लेटेस्ट वैकेंसीज आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डोमेस्टिक जॉब्स है, इंटरनेशनल जॉब्स है, काउंसलर जॉब्स है। यहाँ पे आप स्किल प्रोवाइडर फाइंड कर सकते हैं, करियर सेंटर यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे government jobs and employment portal भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसे आप क्लिक करेंगे गवर्नमेंट जॉब्स पे भी, तो यहाँ पे आपको कीवर्ड मेंशन करके आप जॉब को सिलेक्ट कर सकते हैं। सपोज that आपने सेलेक्ट करना है डेटा एंट्री के लिए, तो आप यहाँ पे डेटा एंट्री मेंशन कर सकते हैं। ऑल इंडिया सेलेक्ट करना है तो आप ऑल इंडिया यहाँ पे रहने दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक्सपेक्टेड सैलरी आप यहाँ पे मेंशन करेंगे कि आप कितनी सैलरी एक्सपेक्ट कर रहे हैं पर ईयर। सपोज that आप पर ईयर के लिए एक्सपेक्ट कर रहे हैं 2,50,000, ठीक है। तो ऑल जॉब्स पे आप सर्च करेंगे,
अगर इनके पास इस कैटेगरी में जॉब्स होंगी वो भी आपके सामने आ जाएंगी, अदरवाइज़ आप अलग प्रोफाइल की जॉब सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया, आपको देख पा रहे हैं सेम प्रोफाइल की जॉब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, जो कि डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे वैकेंसीज है, वो सारी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप एक्सिस बैंक के लिए देख पा रहे हैं, इसके लिए भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई आपको ज़रूर से करना है। यहाँ पे इन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ है अर्जेंट रिक्वायरमेंट है इस जॉब के लिए, 0 से 0 का एक्सपीरियंस है, मतलब एज अ फ्रेशर आप अप्लाई कर सकते हैं। 12th पास एलिजिबल है इस जॉब के लिए भी। सैलरी आप देख पा रहे हैं 14,500 से 21,600 है। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली इनके साथ कनेक्ट भी कर सकते हैं, ये इनके HR का कॉन्टैक्ट नंबर है। इवन आप अप्लाई पे क्लिक करके सीधा अप्लाई भी कर सकते हैं। इसी के साथ अलग प्रोफाइल आप देखना चाहते हैं, आप देख पा रहे हैं Axis bank employment 2023 for office staff and office admin. यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे ये इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें अलग प्रोफाइल के लिए वैकेंसीज है जो कि डेटा एंट्री ऑपरेटर की ही है। उसके बाद यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, 22,000 तक मैक्सिमम आपकी सैलरी रहने वाली है। कैटेगरी आप देख पा रहे हैं जनरल, OBC, OTH, SC, ST, हर कोई अप्लाई इसके लिए कर सकता है। 76 टोटल वैकेंसीज इसके लिए आउट हुई है। एज लिमिट यहाँ पे अलग अलग रहती है हर एक पोस्ट के लिए। यहाँ पे एक्सिस के HR का ईमेल ID भी आप इनके साथ भी सीधा कनेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी बल्कि इन्होंने दिया हुआ है, आप इनके साथ कनेक्ट कर सकते हैं या आप यहाँ से भी सीधा अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से आप अलग अलग वैकेंसीज यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। मैंने जैसे डेटा एंट्री लिखा है, अभी एक्सिस बैंक की भी आ गई, बंधन बैंक की वैकेंसीज है, अलग अलग डिपार्टमेंट की ही रहती है। या ऐसा नहीं है कि सिर्फ बैंक में ही वैकेंसीज है, अलग अलग डिपार्टमेंट की है। जैसे मैंने जब यहाँ पे डेटा एंट्री सेलेक्ट किया, यहाँ पे आपको अलग अलग और भी प्रोफाइल देखने को मिल जाते हैं। सपोज that आपने अकाउंट्स के लिए वैकेंसी सर्च करनी है तो आप अकाउंट्स के लिए यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, उससे रिलेटेड वैकेंसीज आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी अलग अलग कंपनी वाइज। तो आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पर वैकेंसीज को सर्च करके भी अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं।
सो जो स्टेप मैंने आपको बताया है इसी स्टेप को फॉलो करते हुए आप अप्लाई करेंगे, किसी टाइप की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। बाकी आपका कोई क्वेश्चन है किसी भी रिक्रूटमेंट को लेकर, ज़रूरी नहीं इसी रिक्रूटमेंट को लेकर, या आपको कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका डेफिनेटली रिप्लाई करूंगी। इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है हमारी ऑफिशियल साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल पर, सब्सक्राइब करके चैनल को बेल आइकन को ज़रूर आपने प्रेस करना है ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.